जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel unique Gyan में। आज हम BA 3rd semester political science की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। आज चैप्टर फर्स्ट आपको बताया जाएगा, जिसमें हमें पढ़ना है उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया। इसके पहले हमने आपको सिलेबस जो है अच्छे से डिस्कस कर दिया है, अच्छे से बता दिया है। साथ ही साथ आपको TELEGRAM चैनल पर इसका पीडीएफ भी सिलेबस का सेंड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा हो तो चैनल पर विजिट कीजिए, प्लेलिस्ट मिल जाएगी BA 3rd semester political science classes के नाम से, वहाँ पर आप वीडियो देख सकते हैं सिलेबस का। साथ ही साथ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो TELEGRAM चैनल पर आप फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। या फिर TELEGRAM चैनल पर, TELEGRAM पर आप सर्च कीजिए Unique Gyan, आपको हमारा चैनल प्राप्त हो जाएगा। वहाँ से ये फ़ायदा आपका होगा, जो भी क्लासेज ये कराई जा रही हैं आपको वहाँ पर पीडीएफ नोट्स अवेलेबल करा दिए जाते हैं, जिससे आपका हेल्प हो जाता है कि आप रिवीजन कर सकते हैं या फिर आप अपना हैंड रिटन नोट्स बनाना चाहते हैं तो वहाँ से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं Chapter 1, जिसमें हमें पढ़ना है उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता देते हैं उत्तर औपनिवेशिक का अर्थ क्या होता है। इसमें उत्तर का अर्थ है बाद और औपनिवेशिक का अर्थ है उपनिवेश एक प्रकार से। तो जब यहाँ पर अंग्रेज आए हुए थे तो उन्होंने अपना उपनिवेश भारत को बना लिया था। तो उत्तर औपनिवेशिक उपनिवेश जब उनका समाप्त हो गया, अर्थात भारत जब हमारा आज़ाद हो गया, तो उसके बाद किस प्रकार से लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया हुई उसको हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। तो सबसे पहले लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया को समझने से पहले हमें लोकतंत्र को समझ लेना चाहिए कि लोकतंत्र आखिर होता क्या है, फिर हम आगे चलकर लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया को देखेंगे। तो इसमें हम आपको सबसे पहले चलिए लोकतंत्र समझा देते हैं, लोकतंत्र आखिर होता क्या है। लोकतंत्र से आप एक प्रकार से शब्द से ही जान सकते हैं, लोकतंत्र लोगों का तंत्र, अर्थात लोगों का शासन जो है वही लोकतंत्र का शासन कहलाता है। लोकतंत्र शब्द वैसे बोलने में जितना सरल है उतना ही गहरा और गंभीर इसका अर्थ है। लोकतंत्र को Democracy इंग्लिश में कहा जाता है और जो कि यूनानी भाषा के डेमोस और क्रिटिया शब्द से मिलकर बना हुआ है और इसका अर्थ होता है लोग और शासन, अर्थात शाब्दिक अर्थ में जनता का शासन। लोक धन तंत्र, लोक मीन्स होता है लोग और तंत्र में शासन, अर्थात लोगों का शासन जो होता है वही लोकतंत्र का शासन एक प्रकार से लोकतंत्र कहलाता है। कोई भी शासन जो है लोकतंत्र कहलाता है। लोकतंत्र में क्या होता है कि जनता जो है अपने प्रतिनिधित्व के लिए प्रत्यक्ष चुनाव करती है, खुद चुनती है, तब उनके के द्वारा चुना हुआ जो व्यक्ति होता है, उनका जो प्रतिनिधित्व करता है, वह आगे जाकर उनकी समस्याओं को बताता है, उनकी समस्याओं के बारे में सरकार तक बात पहुंचाता है और हमारा जो कार्य होता है, हमारी जो कठिनाइयाँ होती है उसको वह निवारण करता है। लोकतंत्र के भेद को अगर हम जानें तो लोकतंत्र दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा होता है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र क्या होता है? जब जनता प्रत्यक्ष रूप से शासन कार्यों में भाग लेती है, नीति निर्धारित करती है, कानून बनाती है और अधिकारियों की नियुक्ति का नियंत्रण रखती है, तो वह क्या कहलाता है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र। क्या करती है? प्रत्यक्ष रूप से शासन कार्यों में भाग लेती है, नीति प्रत्यक्ष रूप से खुद ही निर्धारित करती है, कानून स्वयं बनाती है एक प्रकार से, तो अधिकारियों की नियुक्ति पर नियंत्रण रखती है, वह वह कौन सा लोकतंत्र होता है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है। इसका एग्जाम्पल हम देखें तो स्विट्जरलैंड में प्रत्यक्ष लोकतंत्र, डायरेक्ट Democracy हमको देखने को मिलती है। नेक्स्ट हम देखेंगे अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। जब जनता प्रत्यक्ष रूप से इस प्रकार की प्रभुसत्ता का प्रयोग न कर अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से कार्य करती है तो वह अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहलाती है। जैसे कि हमारा इंडिया, यहाँ पर हम एक प्रकार से जिला पंचायत सदस्य जो भी होते हैं उनको चुनते हैं, उनके माध्यम से हम कार्य करते हैं, तो वह हमारे अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का एक पार्ट हो जाता है। आशा करते हैं आपको लोकतंत्र अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम देखेंगे उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया। अर्थात सबसे पहले हम इस हेडिंग का आपको अर्थ बता देते हैं। अर्थात औपनिवेशिक शासन समाप्त होने के बाद, अर्थात अंग्रेजों का शासन समाप्त होने के बाद की अवधि, अर्थात 15 अगस्त 1947 के बाद भारत में लोकतंत्रीकरण किस प्रकार से होता है। लोकतंत्र ऐसी शासन व्यवस्था है जिसमें शासन की अंतिम शक्ति जनता के पास होती है। लोकतंत्र कैसा शासन व्यवस्था है जिसमें शासन की अंतिम शक्ति किसके पास होती है? जनता के पास होती है, तथा जिसका प्रयोग वह स्वयं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से करती है, वही लोकतंत्र कहलाता है। अब्राहम लिंकन जी क्या कहे हैं, उन्होंने बहुत ही प्रसिद्ध एक अपना डिफिनीशन दिया हुआ है लोकतंत्र के लिए। लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा एवं जनता के लिए शासन है। उन्होंने कहा था for the people, from the people, to the people. Democracy क्या है? फॉर द पीपल जन और फ्रॉम द पीपल एवं टू द पीपल, जनता का, जनता के द्वारा एवं जनता के लिए शासन लोकतंत्र कहलाता है। साथ ही साथ हम देखें सैमुअल पी हैंग हंटिंगटन जी जो हैं उन्होंने एक लेख लिखा है। उन्होंने लिखा है कि बीसवीं शताब्दी में लोकतंत्र की तीन लहरें थीं। उन्होंने तीन लहरों के बारे में बताया। पहला लहर था 1828 से 1942, पश्चिमी यूरोप एवं उत्तरी अमेरिका देश इसमें स्वतंत्र हुए थे। द्वितीय लहर जो थी उन्नीस सौ तिरालीस से बासठ, भारत समेत दक्षिणी एशिया के देश स्वतंत्र हुए थे इसमें। और तीसरी लहर है 1974 से वर्तमान तक, लैटिन अमेरिका एवं पूर्वी बयान के देश जो है उसमें स्वतंत्र हुए थे। द्वितीय लहर में 15 अगस्त 1947 को भारत जो है वह स्वतंत्र हुआ एवं 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ। इस प्रकार भारत ने लोकतंत्रात्मक व्यवस्था को अपनाया था। द्वितीय लहर अर्थात जो हंटिंगटन जी ने बताया कि 15 अगस्त 1947 को मतलब ये दूसरी लहर चलती है।
और उसमें जो है हमारा भारत देश आज़ाद होता है और 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होता है और हमारा भारत जो है लोकतंत्रात्मक व्यवस्था को अपनाता है। अब अपनाता कैसे है, उसका विकास किस प्रकार से होता है, उसके स्टेप क्या होते हैं, उसको हम देखेंगे कितने स्टेप में जो है लोकतंत्रीकरण के सभी नियमों को वह आत्मा अर्पित करता है। भारत में लोकतंत्र का विकास जो है उत्तर औपनिवेशिक भारत में सबसे पहले संविधान का लागू होना पहला चरण एक प्रकार से माना जाता है। किसी भी लोकतंत्र वाले शासन के देश में संविधान का लागू होना सबसे ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले 26 जनवरी 1950 को संविधान का लागू होना एक पहला कदम था। फिर दूसरा कदम मताधिकार का अधिकार, मत अधिकार का अधिकार, एक प्रकार से मताधिकार जो है वह होना लोकतंत्र में तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप मत ही नहीं दे पाएंगे, वोट ही नहीं दे पाएंगे, तो अपना प्रतिनिधित्व आप प्रत्यक्ष लोकतंत्र में कैसे आप चुन पाएंगे। तो 21 वर्ष पहले थी, उसे घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। वो कब था? इकसठवें संविधान संशोधन में। तीसरा क्या है कि उसमें संयम समयावधि चुना गया, 5 वर्ष एक प्रकार से चुना गया कि कोई भी शासन होगा, कोई भी सरकार होगी, वह सिर्फ और सिर्फ 5 वर्ष के लिए होगी। यहाँ पर फोर्थ रहेगा। ये फोर्थ आपका स्टेप हो गया कि मौलिक अधिकार का होना, लोकतंत्र में मौलिक अधिकार का होना, जिसमें बताया गया कि आपको स्वतंत्रता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, आपको धर्म के प्रति अधिकार है कि आप कौन सा धर्म ले सकते हैं, कोई भी धर्म आप अपने आप से, अपने मन से जो है धर्म एक प्रकार से परिवर्तित कर सकते हैं। शिक्षा का अधिकार है आपको, अभिव्यक्ति का अधिकार है, ये सभी अधिकार आपको मौलिक अधिकार में दिए जाते हैं जो कि लोकतंत्र में होता है। चौथा है उत्तरदायी सरकार, जनता के प्रति उत्तरदायी सरकार लोकतंत्र में होती है, यह भी हुआ। फिर निष्पक्ष चुनाव जो कि होता है, जनता के द्वारा चुनी गई सरकार बनती है, निष्पक्ष न्यायपालिका होती है, और सबसे ज़रूरी बात बहुदलीय व्यवस्था। किसी भी लोकतंत्र शासन के व्यवस्था में बहुदलीय व्यवस्था होना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। फिर हम देखेंगे आगे लोकतंत्र की विशेषताएं क्या-क्या हैं। लोक प्रभुता में विश्वास, लोक सहमति पर आधारित शासन, जनता के प्रति उत्तरदायी होना, राजनीति और नागरिक अधिकार की स्वतंत्रताएं, व्यक्ति की गरिमा व विवेक में विश्वास, बहुमत शासन, बहुमत का शासन जिसका हो, और साथ ही साथ शक्ति विभाजन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और संविधानवाद, ये सभी किसके हैं विशेषता, ये सभी लोकतंत्र के विशेषता हैं। और पहले हमने बताया कि इनका जो विकास का चरण है उसमें ये सभी जो है शामिल होते हैं। सबसे पहले जैसे कि हमने बताया कि संविधान लागू हुआ, फिर मत का अधिकार हुआ, फिर समयावधि चुनी गई, उत्तरदायी सरकार हुई, निष्पक्ष चुनाव हुआ, उसके बाद जनता के द्वारा चुनी गई सरकार बनी, निष्पक्ष न्यायपालिका हुई और बहुदलीय व्यवस्था इसमें की गई। तो इस प्रकार से भारत ने जो है लोकतंत्र को एक प्रकार से अपनाया और भारत में संविधान लागू हुआ। यह था आपका चैप्टर कि उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्रीकरण की क्या प्रक्रिया थी, किस प्रकार से और लोकतंत्र का यहाँ पर विकास हुआ, ये सभी चीज़ें हमने इस चैप्टर में पढ़ी। नेक्स्ट चैप्टर आपका जल्द ही आएगा, तब तक चैनल पर बने रहिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, TELEGRAM चैनल से पीडीएफ डाउनलोड करके इसका रिवीजन अवश्य कर लीजिए, जिससे आपकी जो तैयारी है अच्छे से होती रहे और अच्छे से आप पेपर दें। बने रहिए चैनल पर। जो कोई भी समस्या हो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, अन्य किसी भी सब्जेक्ट के बारे में भी आप पूछ सकते हैं क्लास के लिए। और बने रहिए चैनल पर, मिलते हैं अगले वीडियो में।